एक चार्ज अपने आसपास के रीजन में मॉडिफिकेशन लाता है, जिसके कारण कि उस रीजन में अगर कोई दूसरा चार्ज हो, वो चार्ज अगर अपोजिट नेचर का हो, मतलब एक अगर ये पॉजिटिव हुआ, ये अगर नेगेटिव नेचर का हुआ, तो फिर ये उसे अट्रैक्ट कर लेता है, और अगर दोनों सेम नेचर का चार्ज हुआ तो वो उसे रिपेल कर देता है। तो एक चार्ज अपने आसपास के रीजन में जो मॉडिफिकेशन लाता है उसे क्वांटिफाई करने के लिए हमारे पास दो बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीका होता है। अगर हमारा point of view force, momentum ये सब हुआ तो हम एक चार्ज के आसपास के पॉइंट्स में इलेक्ट्रिक फील्ड पता करते हैं, इलेक्ट्रिक फील्ड एसोसिएट करते हैं पॉइंट्स के साथ। और अगर हमारा पॉइंट ऑफ व्यू या line of thought energy related हुआ तो फिर हम इसके चार्ज के आसपास के पॉइंट्स में Electric Potential नाम का फिजिकल क्वांटिटी एसोसिएट करते हैं। लेट अस से कि इस चार्ज के आसपास एक पॉइंट है, वो पॉइंट है P, जो कि इस चार्ज से R डिस्टेंस दूर है, और यहाँ पर इस बॉडी में Q चार्ज है, कैपिटल Q चार्ज है। तो फिर इसके आसपास के पॉइंट्स में हम Electric Potential या Electrostatic Potential नाम का फिजिकल क्वांटिटी एसोसिएट कर सकते हैं। Electric Potential क्या होता है? Electric Potential एक पॉइंट का वो होता है, उस पॉइंट में infinity से एक unit positive charge को लाने में जितना काम करना पड़ता है वो न्यूमेरिकली इक्वल होता है उस पॉइंट के Electrostatic Potential के। लास्ट वीडियो में हमने इस पे डिटेल्स में बात किया था। हमने ये भी देखा था कि Electric Potential किसी पॉइंट का होता है one over four pi epsilon naught into जिस चार्ज के कारण, जैसे इस चार्ज के कारण यहाँ Electric Potential बन रहा है, जिस चार्ज के कारण पोटेंशियल बन रहा है उस चार्ज का मैग्नीट्यूड डिवाइडेड बाय वो पॉइंट उस चार्ज से कितना डिस्टेंस दूर है। तो ये तो एक चार्ज के लिए पोटेंशियल हो गया। सपोज कि अब दो चार्जेस है, दो चार्जेस है Q1 और Q2। इस पॉइंट में हम Electric Potential पता करेंगे। Q1 चार्ज से ये पॉइंट R1 डिस्टेंस दूर है और Q2 चार्ज से यही पॉइंट R2 डिस्टेंस दूर है। तो P पॉइंट में Q1 चार्ज के लिए जो Electric Potential बनेगा वो पोटेंशियल कुछ इतना होगा। अब चार्ज क्या है, Q1 है, और उस चार्ज से इस पॉइंट का डिस्टेंस क्या है, R1 है। अब Q2 चार्ज के लिए P पॉइंट पे जो पोटेंशियल बनेगा वो पोटेंशियल कुछ इतना बनेगा, Q2 चार्ज और डिस्टेंस है R2। अब गौर से देखिए, P पॉइंट पे नेट पोटेंशियल या टोटल पोटेंशियल क्या होना चाहिए। आप गौर से सोचिए, ये जो पोटेंशियल है क्या ये वेक्टर क्वांटिटी है या स्केलर क्वांटिटी है। Potential is somehow related to energy. देखिए वर्क डन के साथ रिलेटेड है, so potential is somehow related to energy, exactly same नहीं है लेकिन इसके साथ रिलेटेड है। और एनर्जी जो है ये स्केलर क्वांटिटी है।
और एनर्जी डिवाइडेड बाय चार्ज यही होता है पोटेंशियल। सो चार्ज भी स्केलर क्वांटिटी है, एनर्जी भी स्केलर क्वांटिटी है। ये पोटेंशियल जो होता है ये एक स्केलर क्वांटिटी है। इसका मतलब पी पॉइंट पे जो नेट पोटेंशियल होगा वो इन दोनों का एल्जेब्रिक सम होगा। स्केलर क्वांटिटी तो एल्जेब्रिक सम से जुड़ता है, वेक्टर सम से तो नहीं जुड़ता है। सो एल्जेब्रिक सम होगा, जो नेट पोटेंशियल होगा वो सिंपली V1 और V2 का सम हो जाएगा, एल्जेब्रिक एडिशन हो जाएगा। यहाँ पर दो चार्जेस का सिस्टम है और हमें पता है कि दो चार्जेस का एक ऐसा ही सिस्टम होता है Electric Dipole. Electric dipole में स्पेशलिटी क्या होता है कि दोनों चार्जेस का मैग्नीट्यूड सेम होता है और दोनों चार्जेस का नेचर अपोजिट होता है, एक पॉजिटिव होता है तो दूसरा निगेटिव होता है। तो जो लॉजिक अभी हमने देखा उस लॉजिक से हम एक Electric Dipole के आसपास के रीजन में किसी भी एक पॉइंट में जो Electric Potential होता है उसे आसानी से मेजर कर सकते हैं, पता कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो में हम लोग यही करने वाले हैं। तो यहाँ पर आपको एक dipole दिख रहा है जिसमें कि प्लस क्यू और माइनस क्यू चार्ज है। इस dipole का जो सेंटर है वो सेंटर है यहाँ पर। Dipole का जो लेंथ है ये टू ए माना जाता है। तो इसका मतलब हम ये कह सकते हैं कि इस चार्ज के सेंटर से dipole के सेंटर तक का डिस्टेंस, ये डिस्टेंस है ए, और फिर dipole के सेंटर से दूसरे चार्ज का जो सेंटर है ये जो डिस्टेंस है ये डिस्टेंस भी होगा ए। अब एक पॉइंट यहाँ कंसीडर करते हैं, इस dipole के आसपास एक पॉइंट कंसीडर करते हैं। लेट अस से कि वो पॉइंट इस जगह पे है, वो पॉइंट है P। इस P पॉइंट पे इस dipole के कारण बना हुआ हम पोटेंशियल पता करेंगे, Electric Potential। उससे पहले हम क्या करते हैं, P पॉइंट को dipole के सेंटर से जोड़ देते हैं और ये जो डिस्टेंस है, लेट अस से कि ये डिस्टेंस है R, तो हम कहेंगे वो पॉइंट जिसका पोटेंशियल हम पता कर रहे हैं वो पॉइंट dipole से R डिस्टेंस दूर है। Dipole से R डिस्टेंस दूर का मतलब होता है dipole के सेंटर से R डिस्टेंस दूर है। और इस पॉइंट का कुछ और प्रॉपर्टी हम एसोसिएट करेंगे कि यहाँ पर dipole के साथ जो इसका एंगल बन रहा वो एंगल थीटा है। सो, इस पॉइंट को पूरी तरह से अगर डिपिक्ट करना है इसके लिए चाहिए होगा दो चीज़ें, एक तो dipole के साथ वो कितना एंगल बना रहा है और दूसरा dipole से वो कितना दूर है। मतलब ये दो टर्म्स गिवन टर्म्स है। अब इन टर्म्स के आधार पर और dipole का अपना जो प्रॉपर्टी है जो कि Q है, A है, इसके आधार पर या इसे बेस मानते हुए इसके टर्म पे हमें P पॉइंट पे बना हुआ पोटेंशियल को पता करना होगा।
अब हम क्या करेंगे, इसके लिए देखिए क्यू चार्ज के लिए, प्लस क्यू चार्ज के लिए यहाँ पर कुछ पोटेंशियल बनेगा, जिसके लिए हमारे पास चाहिए होगा ये जो डिस्टेंस है, यहाँ इस चार्ज के सेंटर से इस पॉइंट तक का डिस्टेंस ये हमें चाहिए होगा। लेट अस से कि ये डिस्टेंस है आर वन। और क्या चाहिए होगा, और हमें चाहिए होगा दूसरे चार्ज से, इस दूसरे चार्ज से, नेगेटिव क्यू चार्ज से इस पॉइंट तक का जो डिस्टेंस है वो चाहिए होगा। सो लेट अस से कि ये जो डिस्टेंस है, ये डिस्टेंस इसे नाम दे देते हैं, चलिए आर टू, इसे हमने नाम दे दिया आर टू। तो सबसे पहले हमें क्या करना होगा, हमें सबसे पहले आर वन और आर टू को पता करना होगा। लेकिन उससे पहले चलिए मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ कि प्लस क्यू चार्ज के लिए पी पॉइंट पे जो पोटेंशियल होगा वो पोटेंशियल लेट अस से वी वन है, तो ये कितना होना चाहिए, one over four pi epsilon naught into charge कितना है, चार्ज क्यू है, डिवाइडेड बाय डिस्टेंस कितना है इस चार्ज से इस पॉइंट का, वो डिस्टेंस है आर वन। और ये जो पोटेंशियल बनेगा नेगेटिव क्यू चार्ज के कारण जो पी पॉइंट पे पोटेंशियल बनेगा वो पोटेंशियल वी टू मान लेते हैं, और ये बराबर हो जाएगा one over four pi epsilon naught into charge अभी नेगेटिव क्यू है, सो क्यू मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ और नेगेटिव साइन यहाँ पर अपेंड कर रहा हूँ, डिवाइडेड बाय ये जो डिस्टेंस है, ये डिस्टेंस है आर टू, इस पॉइंट का पी पॉइंट का distance from this negative charge. तो यहाँ से हम कह सकते हैं जो वी नेट होगा, नेट पोटेंशियल होगा, वो इन दोनों का एल्जेब्रिक सम होगा। तो यहाँ से मैं one over four pi epsilon naught into Q common out कर सकता हूँ और ब्रैकेट के अंदर रहेगा one over R one minus one over R two, ये minus one over R two. तो ये हो गया टोटल पोटेंशियल, क्यू तो गिवन है, ठीक है, और आर वन और आर टू को हमें पता करना होगा, और वो भी आर थीटा ए क्यू इन सब इनके रेस्पेक्ट में। क्यू तो यहाँ पर अपीयर नहीं करेगा आर वन आर टू पे, लेकिन थीटा और आर अपीयर करेगा, उसी के टर्म पे हमें आर वन और आर टू को पता करना है। देखिए अगर एग्जैक्ट वैल्यू आर वन और आर टू का आपको पता करना है तो ये भी हम पता कर सकते हैं, फिर उसके लिए आगे बाइनोमियल थ्योरम लगेगा। मैं एक बार एग्जैक्ट वैल्यू आपको पता करके दिखा देता हूँ, फिर इसके लिए जो आसान तरीका होगा पता करने का उस पर हम बात करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम आर वन और आर टू को पता करेंगे आर और थीटा के रिस्पेक्ट में। उसके लिए हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, देखिए उसके लिए सबसे पहले मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, एक परपेंडिकुलर ड्रॉप करूँगा। मैं इस जगह पे इस पॉइंट से लेके यहाँ पर एक परपेंडिकुलर मैं ड्रॉप करूँगा। आई थिंक आपको दिख रहा होगा ये, ये जो लाइन है ये, ये ठीक। सो ये परपेंडिकुलर मैंने यहाँ पर ड्रॉप कर दिया, यहाँ ये 90 डिग्री का एंगल बनेगा। तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि इस ट्रायंगल में, इस ट्रायंगल में ये साइड जो कि हाइपोटेन्यूज है उसका वैल्यू है ए, ये एंगल है थीटा, तो फिर हम कह सकते हैं ये जो लेंथ है, ये जो लेंथ है जो कि इस ट्रायंगल के लिए बेस होगा, ये हो जाएगा A into cosine of theta. So ये बन गया A into cosine of theta और ये जो साइड बन गया ये बन गया A into sine of theta. Similar approach से, सिमिलर अप्रोच से अगर हम इसको आगे बढ़ाते हैं, कुछ आगे बढ़ा देते हैं, एक्सटेंड कर देते हैं और फिर यहाँ से हम एक परपेंडिकुलर ड्रॉप करते हैं, ये यहाँ पर 90 डिग्री बनेगा, इस जगह पे 90 डिग्री का एंगल बनेगा। तो फिर हम इसी तरह के लॉजिक से कह सकते हैं, बिकॉज यहाँ पर एंगल जो है ये एंगल भी थीटा ही होगा, ये एंगल और ये एंगल बराबर होगा, सो ये एंगल थीटा होगा। तो सिमिलर लॉजिक से कह सकते हैं चूंकि हाइपोटेन्यूज है ये, ये जो साइड है इस ट्राइंगल का हाइपोटेन्यूज होगा, तो हम कह सकते हैं कि ये जो साइड है, ये जो लेंथ है, मैं थोड़ा सा यहाँ से इसे मिटा दूँ, यहाँ से इसे मिटा दूँ, और हम कह सकते हैं कि यहाँ पर ये जो लेंथ है, ये वाला length, that length is equal to A into cosine of theta. So ये भी वापस से A into cosine of theta हो गया और ये लेंथ जो हो गया ये हो गया A into sine of theta. तो अब यहाँ से आप अगर इस ट्रायंगल में देखें तो इस ट्रायंगल में आप यहाँ से लेके यहाँ तक इसे आप बेस मान सकते हैं और ये हो जाएगा परपेंडिकुलर। तो गौर से देखें, बेस हो जाएगा r minus A into cosine of theta और परपेंडिकुलर हो जाएगा A into sine of theta. So R one squared, R one squared ये हो जाएगा r minus A into cosine of theta का square plus A into sine of theta का स्क्वायर। इसे एक्सपैंड करते हैं, ये बन जाएगा r squared plus A squared cosine squared theta minus two A R cosine of theta. तो हमने इसे एक्सपैंड कर दिया, plus A into sine of theta का होल स्क्वायर, तो ये बन जाएगा A squared sine squared theta. आप गौर से देखें, इन दोनों टर्म्स को कंसीडर करें तो ए स्क्वायर्ड कॉमन आउट होगा और ब्रैकेट के अंदर रहेगा sine squared theta plus cosine squared theta. So A squared और ब्रैकेट के अंदर sine squared theta plus cosine squared theta जो कि बराबर हो जाएगा वन के, तो उस वन को लिखने का कोई मतलब नहीं बनता। Minus two into A R into cosine of theta. इसका मतलब आर वन का जो वैल्यू होगा वो होगा इसी का स्क्वायर रूट। चलिए आगे बढ़ते हैं। आर टू के लिए भी हम सिमिलर लॉजिक अप्लाई कर सकते हैं। तो आर टू के लिए इसी तरह का लॉजिक अप्लाई करेंगे तो आपको मिलेगा R two squared is equal to, यहाँ पर इस ट्रायंगल में आपको देखना होगा, इस वाले ट्रायंगल में, इस वाले ट्रायंगल में आप ये पाएंगे कि 90 डिग्री का एंगल यहाँ पर बन रहा है, मतलब ये हाइपोटेन्यूज हो गया, आर टू न्यूज़ हो गया, यहाँ से लेके यहाँ तक जो कि हो जाएगा R plus A into cosine of theta, जो कि अभी बेस का काम करेगा, और ये जो साइड है ये साइड हो जाएगा परपेंडिकुलर। तो फिर यहाँ पर आप ये पाएंगे A into sine of theta perpendicular हो जाएगा। तो इसी लॉजिक से आप आगे बढ़ेंगे तो आपको मिलेगा इसका वैल्यू हो जाएगा R squared plus A squared plus two A R into cosine of theta. इसका मतलब आर टू का जो वैल्यू है वो इसी का स्क्वायर रूट हो जाएगा। अब उनका हमें रेसिप्रोकल कंसीडर करना होगा, one over R one, one over R one का मतलब हो जाएगा one divided by this term, और वन ओवर आर टू यहाँ पर जिसका मतलब हो जाएगा वन डिवाइडेड बाय इसका स्क्वायर रूट। तो ये बहुत ही एक कॉम्प्लेक्स सा नंबर होगा, एक्सप्रेशन है, कॉम्प्लेक्स सा एक्सप्रेशन है, जिसे कि आप बाइनोमियल थ्योरम से आप रिड्यूस कर सकते हैं। और रिड्यूस करने के लिए हमें एक स्पेशल केस कंसीडर करना पड़ता है, तब जाके फॉर्मूला एलिगेंट बनता है, वरना ये फॉर्मूला जो है बहुत कॉम्प्लिकेटेड होगा। वो स्पेशल केस है, मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ, वो जो स्पेशल केस है वो है R is much greater than A। मतलब पॉइंट जो है ये dipole का जो लेंथ है इसके रिस्पेक्ट में, पॉइंट का जो डिस्टेंस है वो dipole के लेंथ के रिस्पेक्ट में काफ़ी ज़्यादा है, मतलब पॉइंट dipole से काफ़ी ज़्यादा दूर है। तो अगर वही स्पेशल सिनेरियो या केस हमें कंसीडर करना है इसके लिए फॉर्मूला डिराइव करने के लिए, एलिगेंट फार्मूला डिराइव करने के लिए, तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा इसके लिए इससे भी बेहतर उपाय है, आपको ये भी कैलकुलेट करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये तो आप सीख गए होंगे कि इस तरह से जो एग्जैक्ट वैल्यू आर वन और आर टू पता किया जाता है। अब हटाइए इसको। अब इससे बेहतर तरीका है हमारे पास जिससे कि हम एलिगेंट फार्मूला पता कर सकते हैं without using binomial theorem etcetera. चलिए यहाँ पर हम क्या करेंगे, देखिए आप गौर से देखिए, पॉइंट कहा गया कि dipole से बहुत ज़्यादा दूर है। पॉइंट जब dipole से बहुत ज़्यादा दूर होगा उस केस में क्या-क्या सिनेरियो क्रिएट होगा। देखिए सबसे पहले तो आप देखिए ये वाला एंगल जो है, हम जिस तरह से इसको कंस्ट्रक्ट कर रहे थे, तो ये वाला एंगल जो है, ये वाला एंगल 90 डिग्री का है और, और, और ये वाला एंगल 90 डिग्री का है, ये आप याद रखिए। अब देखिए जब, जब ये पॉइंट काफ़ी दूर होगा उस समय ये वाला एंगल जो है, let us say this angle is alpha, ये एंगल बहुत छोटा होगा, और मान ले कि ये एंगल जो बीटा है ये बहुत छोटा होगा जितना दूर होगा पॉइंट। तो इसका कंसेक्वेंस क्या होगा आप यहाँ पर देखिए, इसका कंसेक्वेंस अगर आप देखेंगे तो देखिए पॉइंट जितना दूर होगा, मैं इस लेंथ को थोड़ा छोटा कर दूं तो बेहतर समझ में आएगा। पॉइंट जितना दूर होगा उसका कंसेक्वेंस यही होगा कि ये वाला एंगल जो है, ये वाला एंगल छोटा से छोटा बनेगा। और हमने यहाँ पर, यहाँ पर 90 डिग्री का एंगल कंसीडर किया था, आप गौर से देखिए, ये जो एंगल होगा ये एंगल हो जाएगा, अगर ये अल्फ़ा होता है तो ये वाला एंगल जो है, जो कि आपको यहाँ पर ये एंगल दिखेगा, ये वाला एंगल जो है ये हो जाएगा 90 डिग्री माइनस अल्फा, क्योंकि टोटल 180 डिग्री होना है, एक एंगल 90 डिग्री का है, ये वाला एंगल 90 डिग्री का है। मतलब कि ये जो अल्फा है ये जितना छोटा होगा ये वाला एंगल 90 डिग्री के उतना ही आसपास होगा। सो 90 डिग्री के जितना आसपास होगा ये दोनों एंगल्स, ये एंगल और ये एंगल दोनों लगभग लगभग बराबर होते जाएगा। और बराबर कब होता है? ये दो एंगल्स एक ट्रायंगल के आइसोसेलेस ट्रायंगल में बराबर होता है। आइसोसेलेस ट्रायंगल में ये दो साइड्स इक्वल होता है। इस केस में दोनों एंगल नियरली सेम होगा क्योंकि पॉइंट काफ़ी दूर है। नियरली सेम होने का मतलब ये जो साइड है, मैं एक बार ड्रॉ कर देता हूँ, ये जो साइड है ये वाला, ये side which is r minus a into cosine of theta, और ये जो साइड है विच इज आर वन, ये दोनों नियरली इक्वल होगा। ओके, सो वही लॉजिक यहाँ पर अप्लाई करते हैं कि ये दोनों नियरली इक्वल है। Special case, so in this special case when, when, when r is much much greater than a, very very large, उस स्पेशल केस में आपको मिलेगा ये जो आर वन है, R one is nearly equal to R minus A into cosine of theta. Similarly R two के लिए आप कह सकते हैं R two is nearly equal to R, यहां से यहां देखते हैं, यहां से यहां R plus A into cosine of theta. Okay, so R plus A into cosine of theta. अब इस वैल्यू को 1 over R one minus one over R two, इस वैल्यू को हम यहाँ पर पता करेंगे, इस जगह पे पता करेंगे। चलिए one, one over one over R one minus one over R two, that is equal to denominator R one R two और न्यूमरेटर जो है, numerator is R two minus R one. अब देखिए R two minus R one, R two minus R one, R two minus R one ये हो जाएगा two into A into cosine of theta divided by R1 into R2, that means this term into this term, uh, that is x minus y into x plus y, तो ये हो जाएगा x squared minus y squared, ये वाला फॉर्मूला हम अप्लाई कर सकते हैं, इसका स्क्वायर माइनस इसका स्क्वायर, तो ये हो गया r squared minus a into cosine of theta का square, that mean a squared into cosine squared theta.
हमने क्या सिनेरियो कंसीडर किया था? हमने कंसीडर किया था ये वाला scenario, R is much much greater than A. तो इस केस में हम यहाँ पर देखें इस टर्म को नेग्लेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि कोसाइन स्क्वायर्ड थीटा का मैक्सिमम वैल्यू वन होगा, जीरो से वन के बीच इसका वैल्यू होगा, और ए स्क्वायर्ड को हम आर स्क्वायर्ड के रेस्पेक्ट में नेग्लेक्ट कर सकते हैं because A is very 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 smaller than R. तो फिर यहाँ से ये टर्म नेग्लेक्टेड हो जाएगा। आप पूछेंगे कि ये टर्म फिर हम ज़ीरो क्यों नहीं मानते हैं, क्योंकि ज़ीरो हम डायरेक्टली नहीं मान सकते हैं, इसका कुछ तो वैल्यू होगा लेकिन उसके साथ बहुत सारे टर्म्स मल्टीप्लाइड हो जाएगा तो अल्टीमेट रिजल्ट हमको पता नहीं क्या होगा। लेकिन ऐसे सिनेरियो में जब जुड़ता है दो टर्म्स, जुड़ता या घटता है, उस समय हम इस टर्म को, बहुत छोटे टर्म को नेग्लेक्ट कर सकते हैं। मैं एक एग्जांपल आपको दे रहा हूं कि मल्टीप्लाई करते समय हम इग्नोर क्यों नहीं करते हैं, नेग्लेक्ट क्यों नहीं करते हैं, और, और ऐड या सब्ट्रैक्ट करते समय क्यों नेग्लेक्ट करते हैं। फॉर एग्जांपल एक लाख, फॉर एग्जांपल वन लाख और एक, और एक वैल्यू है वन, इन दोनों को जोड़ेंगे, चलिए वन को मैं हटा देता हूँ, बेहतर समझ में आएगा, अ, मैं पॉइंट ज़ीरो वन मान लेता हूँ। इन दोनों को जोड़ेंगे तो आप इस चीज़ को नेग्लेक्ट कर सकते हैं, घटाएंगे तो भी आप इस चीज़ को नेग्लेक्ट कर सकते हैं, लेकिन अगर इन दोनों को आप मल्टीप्लाई करेंगे तो आप इस टर्म को नेग्लेक्ट नहीं कर सकते हैं। नेग्लेक्ट करेंगे तो फिर हंड्रेड के ऑर्डर में, अ, फिर, अ, एरर आएगा, डिवाइड करेंगे तो भी हंड्रेड के ऑर्डर में एरर आएगा अगर आप इस टर्म को नेग्लेक्ट कर दें। तो मल्टीप्लाई या डिवाइड करते समय हम इस तरह के छोटे टर्म्स को नेग्लेक्ट नहीं कर सकते हैं, लेकिन ऐड या सब्ट्रैक्ट करते समय हम छोटे टर्म्स को नेग्लेक्ट कर दें तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो इसे हमने इस तरह से नेग्लेक्ट कर दिया। अब हमें ये जो वैल्यू है, ये ब्रैकेट के अंदर का जो ये टर्म है, इसका वैल्यू यहाँ पर मिल चुका है। तो वही चीज़ अगर हम यहाँ पर यहाँ पर लिखते हैं कि जो नेट पोटेंशियल है V net, V net that is equal to one over four pi epsilon naught into Q, Q into यहाँ पर इस टर्म के जगह पे यहाँ पर ये लिखेंगे two into A into cosine of theta divided by R squared. अब आप गौर करें कि ये जो टर्म है ये क्या है, ये dipole मोमेंट है। ये जो dipole है, dipole मोमेंट होता है dipole length into the magnitude of charge. Magnitude of charge किसी भी एक चार्ज को, दोनों चार्जेस तो बराबर है, पॉजिटिव नेगेटिव, किसी भी एक चार्ज का जो, जो वैल्यू है, जो एब्सोल्यूट वैल्यू है, उसे कंसीडर किया जाता है, ऑलवेज पॉजिटिव। सो यहाँ पर dipole मोमेंट पी, पी इसे, अ, इसे डिनोट किया जाता है dipole length which is two A into कोई भी एक चार्ज, उसका एब्सोल्यूट वैल्यू। सो ये तो dipole मोमेंट का मैग्नीट्यूड हो गया। इसका डायरेक्शन होता है from negative charge to positive charge. So ये dipole मोमेंट का डायरेक्शन हो गया। एज वेक्टर इस चीज़ को हम ऐसे रिप्रेजेंट करेंगे, इसका मैग्नीट्यूड और उसके साथ इसका डायरेक्शन लगा देते हैं।
तो टू ए क्यू ये हो गया dipole मोमेंट का मैग्नीट्यूड। सो ये हो गया one over four pi epsilon naught into two into A into Q, ये हो जाएगा dipole मोमेंट पी इंटू ये cosine of theta, cosine of theta divided by R squared. यहाँ पर देखिए P into cosine of theta को हम एक स्पेशल टर्म के तौर पर रिप्रेजेंट कर सकते हैं। ये एक चार्ज positive charge और ये नेगेटिव चार्ज, dipole ड्रॉ कर रहा हूँ मैं, ये dipole लेंथ और ये dipole के सेंटर से इस लाइन से हम P पॉइंट तक पहुँच रहे हैं। अब देखिए dipole मोमेंट का डायरेक्शन चूंकि नेगेटिव चार्ज से positive चार्ज के डायरेक्शन में होता है, तो इस तरह से हम dipole मोमेंट वेक्टर को रिप्रेजेंट कर सकते हैं। आप गौर से देखिए यहाँ पर ये एंगल जो है ये एंगल थीटा है। इसका मतलब कि अगर हम, अगर हम यहाँ से एक परपेंडिकुलर ड्रॉप करें तो फिर P का इस डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन में जो उसका, उसका जो कंपोनेंट होगा वो कंपोनेंट, वो कंपोनेंट होगा ये वाला, जिस कंपोनेंट को हम P into cosine of theta से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। इसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन में जो कंपोनेंट होगा इसे P into sine of theta से हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं। दैट मीन ये हो गया, ये हो गया वो component P into cosine of theta. अब देखिए ये P into cosine of theta को हम एक और तरीके से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं। किसी भी वेक्टर को किसी एक डायरेक्शन में अगर रिजॉल्व करना है या उसका कंपोनेंट पता करना होता है तो हम क्या करते हैं, उस वेक्टर को उस डायरेक्शन में, जिस डायरेक्शन में कंपोनेंट पता करना है उस डायरेक्शन के यूनिट वेक्टर के साथ उसका डॉट प्रोडक्ट पता कर लेते हैं। सो, वो डायरेक्शन कौन सा है, वो डायरेक्शन ये वाला डायरेक्शन है, तो उसे हम आर कैप नाम दे सकते हैं उस डायरेक्शन में जो यूनिट वेक्टर होगा। सो पी वेक्टर के साथ अगर हम उस डायरेक्शन में यूनिट वेक्टर का डॉट प्रोडक्ट लेते हैं तो फिर हमें ये वाला कंपोनेंट मिलेगा जो कि P into cosine of theta के बराबर है। दैट मीन हम इसी चीज़ को अब ऐसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं कि the net electric potential is equal to one over four pi epsilon naught into, into vector P dotted with R cap, मतलब जिस पॉइंट में हम पोटेंशियल पता कर रहे हैं उस पॉइंट के डायरेक्शन में unit vector divided by R squared. तो ये एक एलिगेंट सा फॉर्म हमें मिल गया यहाँ पर, net electric potential at a point due to a dipole. जब वो पॉइंट आर डिस्टेंस दूर हो और वो आर उस dipole लेंथ से काफ़ी ज़्यादा हो, मतलब पॉइंट काफ़ी ज़्यादा दूर हो।
तो यहाँ पर आप देखें ये जो dipole, dipole मोमेंट के कारण जो पोटेंशियल बन रहा है वहाँ पर आपको डिनोमिनेटर में आर स्क्वायर मिलता है, लेकिन पोटेंशियल तो भाई चार्ज पे डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है और डिस्टेंस पे इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है, इसे तो वन ओवर आर होना चाहिए था। लेकिन आप गौर करें इसी पी में एक आर छिपा हुआ होता है, एक डिस्टेंस छिपा हुआ होता है, मुझे कहना चाहिए। वो डिस्टेंस देखिए ये है। डायमेंशनली आप चाहे पोटेंशियल किसी का भी कहीं का भी पता करें, आ, किसी भी तरह के चार्ज सिस्टम के आसपास डायमेंशनली हर Electric Potential बराबर होता है। तो अगर आप डायमेंशन में गौर करें तो यहाँ पर आपको डिस्टेंस का स्क्वायर मिलेगा, तो इस dipole मोमेंट में भी एक ए नाम का डिस्टेंस छिपा हुआ है। A is half of the dipole length, पर ये है तो लेंथ, तो वहाँ पर ए छिपा हुआ है। और चूंकि, चूंकि potential is directly proportional to the charge, जिस चार्ज के कारण पोटेंशियल बन रहा है उस चार्ज पे प्रोपोर्शनल होता है, इसीलिए आपको यहाँ पर P में जो छिपा हुआ चार्ज है वो आपको न्यूमरेटर में अपीयर करेगा। तो ये हो गया उसका एक एलिगेंट सा फॉर्मूला, ये भी आप फॉर्मूला के तौर पे यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर आप एक और चीज़ देखें कि ऐसा कौन सा जगह होगा dipole के आसपास जहाँ पर कि पोटेंशियल ज़ीरो होगा। जैसे कि अगर मैं इस dipole को फिर से ड्रॉ करूँ, ये फिर हम देखेंगे फॉर्मूला से भी देखेंगे, अगर हम इस dipole को ऐसे ड्रॉ करें तो कहाँ पर Electric Potential ज़ीरो होना चाहिए। अगर आप इस फॉर्मूला को देखें तो फॉर्मूला देख के आप अंदाज़ा लगाइए कि पोटेंशियल कहाँ ज़ीरो होना चाहिए। देखिए P तो ज़ीरो होगा नहीं, R भी ज़ीरो नहीं होगा, R तो एक, एक सर्टेन पॉइंट dipole से दूर एक पॉइंट को हम कंसीडर कर रहे हैं तो R भी ज़ीरो नहीं होगा, लेकिन कोसाइन ऑफ थीटा ज़ीरो हो सकता है। कोसाइन ऑफ थीटा कब ज़ीरो होता है? जब थीटा 90 डिग्री का होता है। इसका मतलब ऐसे सिनेरियोज में पॉइंट इस लाइन में या इस इक्वेटोरियल प्लेन में कहीं पर हो, उस समय ये जो थीटा होगा ये 90 डिग्री का होगा और पोटेंशियल हर एक जगह पे, यहाँ पर हर एक पॉइंट में, चाहे पॉइंट यहाँ हो, पॉइंट यहाँ हो, पॉइंट यहाँ हो, पॉइंट कहीं भी हो इस इक्वेटोरियल प्लेन में, उसका पोटेंशियल ज़ीरो होगा। आप एक लॉजिक यहाँ पर अप्लाई करके देखें कि कोई भी पॉइंट हो इस इक्वेटोरियल प्लेन में, तो आप देखें यहाँ से यहाँ तक का distance let say that is R one, और यहाँ से यहाँ तक का distance let say that is R two, ये दोनों डिस्टेंस बराबर होगा। ये दोनों बराबर होने के कारण देखिए ये प्लस क्यू चार्ज और माइनस क्यू चार्ज, ये प्लस क्यू चार्ज यहाँ पर जितना पॉजिटिव पोटेंशियल बनाएगा, ये नेगेटिव क्यू चार्ज उतना ही नेगेटिव पोटेंशियल बनाएगा। दोनों को जोड़ेंगे तो आपको मिलेगा ज़ीरो। ये हर एक पॉइंट के लिए लागू होगा। तो यहाँ से भी आप समझ सकते हैं कि एक electric dipole का जो इक्वेटोरियल प्लेन होता है वहाँ पर उसका Electric Potential, हर एक पॉइंट में Electric Potential ज़ीरो होता है।
तो आई होप कि आज का वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अब क्या है कि अगले वीडियो में हम लोग ये पता करेंगे जब सिस्टम ऑफ चार्जेस होगा, बहुत सारे चार्जेस का सिस्टम होगा, उस समय उसके आसपास किसी एक पॉइंट पे Electric Potential कितना बनता है उसके लिए एक्सप्रेशन पता करेंगे। और फिर आगे हम इक्वी पोटेंशियल सरफेस जो होता है, एक ऐसा सरफेस जिसके हर एक पॉइंट में पोटेंशियल बराबर होता है, इक्वी पोटेंशियल सरफेस के बारे में बात करेंगे। उन वीडियोस का लिंक आपको यहाँ पर स्क्रीन पे मिल जाएगा, playlist का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो जल्द मिलेंगे, तब तक के लिए खुश रहें, गुड बाय।